जो लाइनें हटाई गई हैं पढ़ के उन्होंने सुनाई, क्या संसदीय है उसमें?
क्या क्या कहा है, कीर्तिमान स्थापित किया है।
आ, पहले तो इनकी बात का जवाब दे दूं, फिर हाँ, उसका भी जवाब देता हूं। हाँ। इन्होंने पहले कहा कि तथाकथित काला कानून वापस लेना पड़ा, यानी काला कानून जानते क्या था? एपीएमसी एक्ट होना चाहिए। भारत में एक राज्य है जहां वो तथाकथित काला कानून आज भी लागू है।
अरे वापस लिया कि नहीं वो बताइए ना, बात करो, यहाँ की बात करेंगे उनकी।
वो मैं बता रहा हूं, केरल में जड़मूल से नहीं है, मगर उसकी आवाज दिल्ली में सुनाई नहीं पड़ती क्योंकि वहां से राहुल गांधी जी सांसद हैं।
भैया काले कानून तो वापस लिए ही थे,
ठीक, इन्होंने काले कानून का बड़ा विरोध
बोलने
बोलिए ना।
किया और पंजाब में किस हश्र पे पहुंच गए सारी दुनिया ने देखा। इसलिए और जो लोग एक अपने अपने टर्न पे, मैडम अपने अपने टर्न पे मैं पूछ रहा, देखिए पंजाब में जो सबसे बड़े किसान नेता थे वो चुनाव लड़े, उनकी जमानत जब्त हो गई।
तो गलत था हटाना, गलत आपने हटाया। मैं पूछना चाहती हूँ भाई, पंजाब की बात कर रहे हैं।
उत्तर प्रदेश में सबसे बड़े किसान नेता थे, उनके अपने गांव में उनसे ज्यादा वोट भाजपा को मिला, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। उनकी पंचायत में जितने लोग बैठे रहते थे उतने वोट नहीं मिले उनको अपनी बूथ पे। इसका अर्थ यह होता है कि इकोसिस्टम क्या है और हकीकत क्या है, यह दोनों का अंतर है। अब दूसरा बिंदु इन्होंने कहा था, दूसरा बिंदु इन्होंने कहा था कि मनमोहन सिंह जी को बोलने नहीं दिया। अब मैं मनमोहन सिंह जी का ही एक शेर जो उन्होंने पार्लियामेंट में बोला था, मैं कोट करता हूं, सौ जवाबों से अच्छी है मेरी ये खामोशी, जिसने जान न जाने कितने सवालों की आबरू रख ली। बोलने तो आपने नहीं दिया था उनके नाम के आगे जो एमएमएस का फुल फॉर्म क्या था, मैं सिर्फ एमएमएस बोल रहा हूं और कुछ नहीं बोल रहा हूं, वो सबको पता था। अब मैं आता हूं जो इन्होंने बात कही। देखिए संसद में एक परंपरा है कि किसी भी व्यक्ति का नाम यदि वह अपना उत्तर देने के लिए सदन में उपस्थित नहीं है अथवा उसका उत्तर नहीं है तो नाम लेकर नहीं बोला जाता। अब आपने जब Adani जी कहा तो Adani जी कोई कंपनी नहीं है, Adani जी व्यक्ति हो गया। आप कहते Adani enterprises limited, then it would have been a company. When you are saying Adani ji, जो अभी, अ, सुप्रिया जी ने भी बोला, तो फिर एक व्यक्ति के बारे में यदि आप कह रहे हैं और उस व्यक्ति को वो जवाब देने के लिए संसद में उप-, उपस्थित नहीं है, तो ये एक संसदीय परंपरा, इसमें कोई ऐसी बात नहीं थी। और दूसरा मैं परंपरा का एक और उदाहरण देता हूं। कोई ऐसा उदाहरण बताएं भारत के संसदीय इतिहास में अथवा विश्व के संसदीय इतिहास में, जब किसी मीडिया में छपी एक स्टोरी के आधार के ऊपर जांच गठित हो गई हो और वो स्टोरी ऐसी हो जिसपे वो खुद वो कंपनी जांच के घेरे में हो। यूएस कोर्ट ने उन पर प्रतिबंध लगा दिया है, किसी अमेरिकी कंपनी को के ऊपर वो नहीं लिख सकते, मगर यहां भाई भाई कहते रहेंगे क्योंकि यूएस का प्रतिबंध तो है, मगर यहां वालों के साथ। तभी तो मैंने कहा विदेशी कॉन्स्पिरेसी की बात ऐसे ही नहीं कर रहे हैं, गजब की जुगलबंदी है। यानी वहां पे अगर रोक भी लग जाएगी तो यहां से सुर तो बजता ही रहेगा।
विदेशी एजेंसियों से आपकी जुगलबंदी है, उनकी बात को, उनकी बात को आप यहां मैग्नीफाई करते हैं राजनीतिक फायदे के लिए।
एलआईसी बोल चुकी है।
नैतिक और दिमागी दिवालियापन पूरी भारतीय जनता पार्टी में दिख रहा है, तो उससे अछूते सुधांशु जी क्यों रहे? ये नैतिकता है और मैं नैतिकता से दस सवाल बस पूछ रही हूँ, छोटे छोटे सवाल हैं, इस जनता के सामने, इस इन युवाओं के सामने जरूर पूछने चाहिए। क्या Adani घोटाले की जांच नहीं होनी चाहिए? यह हमारा पहला सवाल था। होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? और जोर से बोलिए, होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? क्या एलआईसी का पैसा जो अडानियों की कंपनी में लगा वो लगातार गिरता रहा, इस पर सवाल पूछना चाहिए कि नहीं पूछना चाहिए?
क्या एसबीआई व दूसरे बैंकों ने जो Adani को बयासी हजार करोड़ रुपए दिए दिए, उस पर सवाल पूछना चाहिए या नहीं पूछना चाहिए? क्या यह नहीं पूछना चाहिए कि शेयरों के 32 प्रतिशत से ज्यादा गिर जाने के बावजूद एलआईसी और एसबीआई को नुकसान हुआ Adani में, उसके बावजूद इन्होंने एफपीओ में 525 करोड़ क्यों लगाए? यह हमारा सवाल था। हमारा सवाल था कि एक लाख करोड़ नष्ट हो गए एलआईसी और एसबीआई के मिलाकर, इस पर सदन में चर्चा होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? कौन है एलआईसी के लोग? 30 करोड़ लोग हिंदुस्तान के जो एलआईसी की पॉलिसी खरीदते हैं, 45 करोड़ जो अकाउंट होल्डर्स है एसबीआई के वो गवर्नमेंट बैंक है। अगर पार्लियामेंट नहीं सवाल पूछेगा तो कौन पूछेगा? क्या यह पूछा जाना चाहिए कि नहीं चाहिए कि 8 बिलियन डॉलर से जिस व्यक्ति की आमदनी 140 बिलियन डॉलर हो गई, उसके बचाव में सारी सरकार उतरी पड़ी है, सांसद उतरे पड़े। अरे अपनी सरकार का बचाव करिए, Adani के बचाव में कहां उतरे पड़े हैं प्रभु? क्या ये नहीं, क्या ये नहीं पूछा जाना चाहिए कि टोटल गैस ने Adani की कंपनी में 50 बिलियन डॉलर निवेश करना था, उसका डिसीजन परसों आ गया, वो रोक दिया गया। क्या ये नहीं पूछा जाना चाहिए कि डाउ जोन्स और एसएनपी ने Adani को अपने इंडेक्स से क्यों बाहर कर दिया? क्या ये नहीं पूछा जाना चाहिए कि नॉर्वे सॉवरेन फंड ने 200 मिलियन अमेरिकी डॉलर Adani के शेयर अपने कल की तारीख में बेच दिए? क्या ये नहीं पूछा जाना चाहिए कि Standard Chartered, Chartered, Credit Suisse, Citigroup ने Adani के पैसे लेने से मना कर दिया? और ये क्या ये नहीं पूछा जाना चाहिए कि इस देश का आरबीआई, इस देश का सेबी, इस देश का एसएफआईओ, इस देश का MCA, ministry of corporate affairs, इस देश का इनकम टैक्स, इस देश का डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू इन्वेस्टिगेशन कहां है? Where is the directorate of revenue intelligence? I want to know. क्या ये बातें नहीं स्पष्ट होनी चाहिए कि अगर 16 लाख करोड़ मार्केट में डूबे, उसमें से 10 लाख करोड़ Adani के थे, 6 लाख करोड़ तो छोटे निवेशकों के थे जिनका Adani से कोई लेना देना नहीं। यह सवाल अगर सदन में चुने हुए सांसद नहीं पूछेंगे तो यह सवाल से बच के जा पाएंगे? आज प्रधानमंत्री से लोग पूछ रहे हैं आपका रिश्ता क्या है, और प्रधानमंत्री मौनी बाबा बन जाएंगे।
सुधांशु जी जवाब दीजिए।
जवाब तो आपको देना पड़ेगा।
सुधांशु जी,
आप बिल्कुल जवाब देता हूं। किसी भी फाइनेंशियल ईयर का, किसी भी चीज का फाइनेंशियल नेट प्रॉफिट या लॉस कब तय होता है? End of the financial year, at least एक क्वार्टर के बाद। ये एक हफ्ते में कंक्लूजन ड्रॉ कर लिए कि शेयर मार्केट में डूब गया। जो डूबी हुई मानसिकता से देख रहे थे उन्हें एक हफ्ते में दिख गया कि डूब गया। ये कहते हैं एलआईसी का पैसा, एलआईसी का एक्सपोजर Adani से वन परसेंट है। मैं पूछता हूं, कोई ऐसा व्यक्ति है जिसकी एलआईसी की पॉलिसी मैच्योर हुई हो और उसे पैसा ना मिला हो? तो फिर कहां से डूब गया भाई? वो आपके दिमाग पे डूबा हुआ।
बताती हूं अभी, आपकी फाइनेंस की नॉलेज कम है, दिख रहा है मुझे वो, आपकी फाइनेंस की नॉलेज कम है, अभी बताती हूं आपको, भी बताती हूं।
अब मैं आपको बताता हूं, आपने कहा, अब सुनिए, अपने अपने टर्न पे आप, अरे भाई, अब अब अपने अपने टर्न पे। अब आपने कहा कोई भी शेयर मार्केट होता है उसमें उतार चढ़ाव चलता रहता है, ठीक है। भारत के फाइनेंशियल रेगुलेटर्स पे भरोसा नहीं, कोई बात नहीं, आपने ये बात कहने का प्रयास किया, आप कह रहे हैं रिश्ता क्या, तो मैं बताना चाहता हूं। Adani को पहला कॉन्ट्रैक्ट कब मिला? राजीव गांधी जी के जमाने में, वो बिल्कुल लेजिटिमेट था, कैपेबिलिटी पे मिला था। पहला भारत का प्राइवेट पोर्ट मुंद्रा पोर्ट नरसिम्हा राव के जमाने में लेजिटिमेट था, कैपेबिलिटी पे मिला था। है? नरसिम्हा मनमोहन सिंह जी के जमाने में एफसीआई का कॉन्ट्रैक्ट मिला कि सारे गोदामों में 12 परसेंट एश्योर्ड रिटर्न 15 साल तक मिलेगा। वो एकदम ईमानदारी से था और लेजिटिमेट था। पिछले छह महीने में सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट अगर किसी एक राज्य में हुआ जिसने सैकड़ों एकड़ जमीन दी, वो था राजस्थान, साठ हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट, वो ईमानदारी से मिला था, लेजिटिमेट था। जो माइन का कॉन्ट्रैक्ट छत्तीसगढ़ में मिला ग्यारह हजार करोड़ का, वो ईमानदारी से मिला, वो लेजिटिमेट था। सबसे बड़ा हाल के वर्षों में पोर्ट का कॉन्ट्रैक्ट कहां मिला? केरल में, वो लेजिटिमेट था। ये रिश्ता क्या कहलाता है कि जो आपके साथ तीन प्राइम मिनिस्टर से लेके तीन तीन चीफ मिनिस्टर तक होता रहेगा वो तो लेजिटिमेट था, मगर जो दूसरे में दिखाई पड़ रहा है वही लेजिटिमेट था। और दूसरा मैं कहता हूं अगर लेजिटिमेट था तो बताओ राजस्थान सरकार ने क्यों नहीं कैंसिल किया? तो बताओ छत्तीसगढ़ की सरकार क्या कार्रवाई की है? तो बताओ केरल की सरकार क्यों नहीं कैंसिल कर रही है? इसे कहते हैं रिश्ता तो यह है कि ऊपर से चिल्लाना है और पीछे से अंदर इन्वेस्टमेंट लाना है। इसी कारण से आपकी यह स्थिति होती है। और अब मैं टेक्निकल बात कहता हूं, अब मैं टेक्निकल बात सुनिए। हिंडनबर्ग एक विदेशी कंपनी है, ठीक है। यह बता दें भारत की संसद या भारत के लॉ में कौन सा ऐसा प्रावधान है जिसमें जो विदेशी कंपनी भारत में ऑपरेट न कर रही हो उसको भारत की जेपीसी बुला सके? ये बता दें तो मैं इनकी बात पर विचार करने को तैयार हूं।